नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में है मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान के एम सी क्यूज़ का पार्ट थ्री। दोस्तों, पार्ट वन और पार्ट टू मैं पहले ही अपलोड कर चुका हूं, जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। यदि आपने पार्ट वन और पार्ट टू नहीं देखा हो तो आप जाकर देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और स्टार्ट करते हैं एम सी क्यूज़ का पार्ट थ्री। दोस्तों, उससे पहले आपसे एक निवेदन है कि जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर जो दोस्त मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो उनसे निवेदन है कि वह मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि जो भी मैं अगला नया वीडियो डालूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, इस वीडियो का पहला प्रश्न है, यानी कि एक सौ एक से है। पहल, पहली दोस्तों पहले पार्ट में एक से पचास तक लिए थे और दूसरे पार्ट में इक्यावन से हंड्रेड तक, दू, और दूसरे तीसरे पार्ट में एक सौ एक से वन एक सौ पचास तक क्वेश्चन रहेंगे। दोस्तों, इस वीडियो का पहला प्रश्न है, गुजरी महल का निर्माण किस के लिए राजा मान सिंह ने करवाया था? किसके लिए करवाया था? तो इसका आंसर है दोस्तों निन्नी मृग नयनी के लिए। इसके बाद अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश में चित्रगुप्त मंदिर कहाँ स्थित है? दोस्तों, इसका आंसर है खजुराहो में। इसके बाद अगला प्रश्न है, नए नियमों के अनुसार मध्य प्रदेश का वित्तीय वर्ष किस प्रकार का होगा? इसका आंसर है एक जनवरी से इकतीस दिसंबर तक। इसके बाद अगला प्रश्न, समावर्तन पत्रिका कहाँ से प्रकाशित होती है? दोस्तों, इसका आंसर है उज्जैन से। इसके बाद अगला प्रश्न, भीमगढ़ बांध किस जिले में स्थित है? दोस्तों, इसका आंसर आएगा सिवनी। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान मध्य प्रदेश में कहाँ स्थित है? दोस्तों, इसका आंसर है भोपाल में। अगला प्रश्न है, दुष्यंत कुमार पांडुलिपि संग्रहालय मध्य प्रदेश में कहाँ स्थित है? दोस्तों, इसका आंसर रहेगा भोपाल में। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश की स्कूली शिक्षा कितने स्तरों में विभाजित है? दोस्तों, यह तीन स्तरों में विभाजित है। इसके बाद अगला प्रश्न, संविधान अंगीकृत कब किया गया था? इसका आंसर है छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। इसके बाद अगला प्रश्न, नर्मदा घाटी विकास प्राधिकरण की स्थापना उन्नीस सौ पचासी में की गई थी, इसका मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर आएगा भोपाल में। इसके बाद अगला प्रश्न, राष्ट्रीय पर्यावरण शोध संस्थान कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर है नागपुर में।
इसके बाद अगला प्रश्न, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा का निर्धारण किस वर्ष किया गया था? इसका आंसर अठारह सौ चौरासी में। अगला प्रश्न, संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा का प्रारूप कब अपनाया था? इसका आंसर दोस्तों 22 जुलाई 1947 को। इसके बाद अगला प्रश्न, भारत में कांच के कुटीर उद्योग का सबसे बड़ा केंद्र कहाँ स्थित है? दोस्तों इसका आंसर है फिरोजाबाद, उत्तर प्रदेश में। अगला प्रश्न है, लाख बंजारा झील किस जिले में स्थित है? दोस्तों इसका आंसर है सागर जिले में। इसके बाद अगला प्रश्न, रतनगढ़ मंदिर किस जिले में है? इसका आंसर है दोस्तों दतिया जिले में। इसके बाद अगला प्रश्न, अहिल्याबाई के संबंध किस राजवंश से है? इसका आंसर है दोस्तों होलकर राजवंश से। अगला प्रश्न है दोस्तों, मुल्ला दो प्याजा की मजार कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर है हरदा में। इसके बाद अगला प्रश्न, नवरस नामक नाटक किसने लिखा था? दोस्तों इसका आंसर है सेठ गोविंद दास जी ने। इसके बाद अगला प्रश्न, कुकरा मठ किस जिले में स्थित है? दोस्तों कुकरा मठ डिंडोरी जिले में स्थित है। इसके बाद अगला प्रश्न, कुंडी भंडार किस जिले में स्थित है? दोस्तों यह बुरहानपुर में स्थित है। इसके बाद अगला प्रश्न, सुजारा बांध परियोजना किस जिले में है? दोस्तों इसका आंसर है टीकमगढ़ जिले में। अगला प्रश्न, काकन मठ मंदिर किस जिले में स्थित है? तो इसका आंसर है मुरैना जिले में। इसके बाद अगला प्रश्न, पंडित रविशंकर शुक्ल स्टेडियम किस जिले में स्थित है? दोस्तों यह जबलपुर जिले में स्थित है। अगला प्रश्न, गोंचो नृत्य का संबंध किस जनजाति से है? दोस्तों यह गौड़ जनजाति का नृत्य है। इसके बाद अगला प्रश्न, राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? दोस्तों इसका आंसर आएगा मुरैना जिला। अगला प्रश्न, उत्तर भारत का सोमनाथ किसे कहा जाता है? जी हाँ दोस्तों, उत्तर प्रदेश का सोमनाथ, सॉरी उत्तर भारत का सोमनाथ भोजपुर को कहा जाता है, जो कि रायसेन जिले में स्थित है। उसके बाद अगला प्रश्न, भोजपुर किस नदी के किनारे स्थित है? दोस्तों यह बेत्रवती नदी के किनारे स्थित है। इसके बाद अगला प्रश्न, मृगेंद्र नाथ की गुफाएं कहाँ स्थित हैं? दोस्तों यह रायसेन के पाटनी में स्थित हैं। इसके बाद अगला है, रचना नामक पत्रिका का प्रकाशन कौन कराता है? दोस्तों इस पत्रिका का प्रकाशन हिंदी ग्रंथालय अकेडमी भोपाल द्वारा किया जाता है।
इसके बाद अगला प्रश्न, रामनगर दुर्ग यानी कि मोती महल मंडला में किसने बनवाया था? तो इसका आंसर है हृदय शाह ने। इसके बाद अगला प्रश्न, महादेव पर्वत पचमढ़ी से किस नदी का उद्गम होता है? इसका आंसर तवा नदी का। अगला प्रश्न, राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? दोस्तों इसका आंसर है चौदह दिसंबर को। उसके बाद अगला प्रश्न, सती अनुसुईया का आश्रम किस जिले में स्थित है? दोस्तों इसका आंसर है सतना जिला में। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश जनजातीय संग्रहालय कहाँ स्थित है? इसका आंसर है दोस्तों भोपाल में। इसके बाद अगला प्रश्न, चित्रकूट किस नदी के किनारे बसा हुआ है? दोस्तों चित्रकूट मंदाकिनी नदी के किनारे बसा हुआ है। इसके बाद अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश में किस मिट्टी का सबसे अधिक क्षेत्रफल है? दोस्तों मध्य प्रदेश में काली मिट्टी का सर्वाधिक क्षेत्रफल है। इसके बाद अगला प्रश्न, मटकी नृत्य किस आंचल में किया जाता है? दोस्तों यह मालवा आंचल में किया जाता है। इसके बाद अगला प्रश्न, थपटी नृत्य किस जनजाति का प्रिय नृत्य है? दोस्तों यह कोरकू जनजाति का नृत्य है। इसके बाद अगला प्रश्न, कंदारिया महादेव मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? दोस्तों यह यशोवर्मन ने करवाया था। इसके बाद अगला प्रश्न, कुरार कोयला क्षेत्र किस जिले में स्थित है? दोस्तों यह उमरिया जिले में स्थित है। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश का दूसरा सैनिक स्कूल कहाँ खोला जा रहा है? दोस्तों इसका आंसर है भिंड जिले में। इसके बाद अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश में पहला विकलांग पार्क कहाँ स्थापित किया गया? दोस्तों इसका आंसर है होशंगाबाद में। बाद अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश के पहले ताप विद्युत गृह का नाम क्या है? दोस्तों इसका आंसर है चांदनी। और अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश के गठन के समय मध्य प्रदेश में जिलों की संख्या कितनी थी? दोस्तों जिलों की संख्या थी तैंतालीस जिले। इसके बाद अगला प्रश्न, स्टील कॉम्प्लेक्स इस किस जिले में स्थित है? दोस्तों यह सागर जिले में स्थित है। इसके बाद अगला प्रश्न, सम्राट अशोक सागर बांध किस बांध का नया नाम है? यह दोस्तों हलाली बांध का नया नाम है, सम्राट अशोक सागर। इसके बाद अगला प्रश्न है दोस्तों, मध्य प्रदेश का पहला साग सब्जी बीज प्रक्रिया केंद्र कहाँ खोला गया?
दोस्तों इसका आंसर है खरगोन जिले में। और इस अगला प्रश्न दोस्तों, स्लेट उत्पादन में मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान है? दोस्तों स्लेट उत्पादन में मध्य प्रदेश का पहला स्थान है। और दोस्तों इस वीडियो का आखिरी प्रश्न यानी कि 150वां प्रश्न है, शासकीय एल्कलाइट फैक्ट्री किस जिले में स्थित है? दोस्तों इसका आंसर है नीमच जिला। दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। दोस्तों यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें दोस्तों, कमेंट करें दोस्तों यह आपको मेरे मेरा प्रयास कैसा लग रहा है। और दोस्तों अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि यह जानकारी सबको भी मिल सके और मेरे इस वीडियो का लाभ भी और लोग भी ले सके। तो दोस्तों मिलते हैं एक ऐसे ही वीडियो के साथ, चलते हैं दोस्तों, बाय।